गुद आफ्टरनों स्टूर्यर्स आज हम स्टार्ट करते हैं मैटर के बारे में तो देखिए मैटर क्या होता है नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा होगा कि एनिटिंग विच उक्यूपाई स्पेस एंड पॉजस्थ मास्स जोन अस मैटर ठीक है सेम वही चीज है बस क्याव कर सकते हैं एक से उसे ज्पाइब कर सकते हैं किसी चीज को तो वो मैटर है थीक है आपकी असपास सब चीजे मैटर से मिलगं बनी हुए ओक्सीजन एयर भी मैटने रही है ऐक सीजन है ना actsди ऊसीजन को फील सकते हैं नाक बन कर दो डम गुठने लग जाए तो कोई भी चीज आव ओं मैटर से मिलकर बनी हुगी है अब मेटर को classify करते हैं, दो तरह से classify कर सकते हैं, physical classification पढ़ते हैं और chemical classify करते हैं matter को, तो physical classification, physical state के basis चैज़, physical state क्या, solid liquid gas, ठीक है, तो on the basis of physical classification matter को कैसे classify करा गया है, solid liquid और gaseous form में, solids में आप देखिए, जो भी चीज है, solid है, वो किस से बनी होगी, matter है, वो particle से मिलके बनी होगी, solids में क्या होता है, जो particles होते हैं, वो tightly packed होते हैं, ठीक है, यानि कि, एक से एक शटे होते हैं, लेकिन liquid में क्या होता है, particles जो होते हैं, दूर-दूर होते हैं गैसियस हैं और भी दूर-दूर होते हैं यानि कि गैसियस पाइटिकल के बीच में स्पेस जाग रहा होता है ठीक है, अब सॉलिड को डिफाइन करते हैं, सबसान से सेट तो भी सॉलिड इफ पोजेस अड़ीनेट वॉल्यूम वॉल्यूम तो डेफिनेट होता है लेकिन डेफिनेट नहीं होती अब ग्लास में डालोगे तो वह ग्लास की शेप ले लेगा लिक्विड बाउल में डालेंगे तो बाउल की शेप ले लेगा ठीक है ना बीकर में डालेंगे बीकर की शेप ले लेगा ओके तो वाटर मिल्क य आइड्रोजन नाइट्रोजन इलियम यह सब क्या है गैसिय स्टेट में होता है ठीक है अब यह जो तीन स्टेट तीनों स्टेट होती है इंटर कनवर्टिबल होते हैं यानि कि हम कंडिशन्स चेंज करके एक दूसरे में इनको कनवर्ट कर सकते हैं जैसे सॉलिट से क्लासिफाइबल होते हैं अब बात करते हैं मैट्र को कैमिकली क्लासिफाइब करा गया तो देखिए प्योर सबस्टांसिज और मिक्सचर यानि कि पूरे मैट्र को कैसे पढ़ते हैं प्योर सबस्टांसिज और मिक्सचर प्योर सबस्टांसिज में एलिमेंट्स कंपाउंस साते हैं मिक्टर में क्या पढ़ते हैं solutions और हिट्रोजीनियस मिक्टर यानि कि होमोजीनियस मिक्टर और हिट्रोजीनियस मिक्टर होमोजीनियस का मतलब क्या है single face, heterogeneous का मतलब होता है 2, 3, 4, कितने भी faces हो सकते हैं Face मतलब कि जैसे liquid ही दिख रहा है अगर completely solid ही दिख रहा है तो वो single face हो गया ठीक है, जिसमें हमें 2, हम differentiate कर पाएं उसको क्या बोलते हैं, heterogeneous mixture अब compounds में हमें inorganic compound बढ़ते हैं और organic compound बढ़ते हैं तो homogeneous की definition क्या होगी कि किसी भी material को आप homogeneous कब कहेंगे if it has uniform composition and identical properties throughout मतलब उसकी composition uniform हो सब जगाए एक जैसा ही हो ठीक है, और कहीं से भी उस mixture को ले लो properties जो हैं, वो सबी की same रहे अब simple सी बात है, homogeneous का मतलब है consist of only one face, single face हो हिट्रोजीनियस में क्या होता है एक से ज़्यादा phases हो सकते हैं pure substance को define करते है कोई भी material है अगर वो उसमें एक ही तरह के substance है तो वो pure substance है mixture में क्या होता है एक से ज़्यादा तरह के substance होता है तो उसको हम क्या बोल देते हैं कि वो जो भी material है वो pure नहीं है अगर वो उसमें एक से ज़्यादा सर्चान से यह chemistry की language में होता है ठीक है तो वो pure नहीं है और अब जैसे milk है milk pure थोड़ी नहीं milk एक mixture है ठीक है ना आप बोल दो pure milk है chemistry की language में वो pure नहीं है उसमें protein सी है fats भी है carbo भी है ठीक है ना तो मतलब एक से ज़्यादा चीज़े होगी ना तो वो pure नहीं है वो mixture है अब pure substances में हम पढ़ते हैं उसको further classify करागा elements और compounds में mixtures भी दो तरह के होते हैं homogeneous, heterogeneous pure substances की बात करें pure substances में तो एक ही तरह के substance होंगे pure substance क्या होते है element और compound ठीक है तो element और compound यह तो हमेशा ही क्या होते है homogeneous mixture होते है और homogeneous mixture को solution बोला जाता है क्योंकि इनमें single phase होता है जो solution है आप सिरफ यह नहीं कह सकते कि solution liquid ही होता है solution solid भी हो सकता है liquid भी हो सकता है, gaseous भी हो सकता है जैसे solid solutions की बात करें दो metal है आपने गरम कर दिया, उनको melt कर दिया और mix कर दिया तो वो alloy बन जाता है ना तो alloy क्या है, एक solid solution है जैसे कि brass brass क्या है, एक alloy है किस से मिलके बना हुआ है, दो metal से copper और zinc ऐसे liquid solution की बात करें, नमक को मिला दो पानी में, तो वो नमक दिखता थोड़ी ना, वो पानी जैसा ही तो नजर आता है, तो वो liquid solution है homogeneous mixture है, वो taste भी same होता चाए, आप कहीं से भी उस पानी को ले लो चाए surface से लो, चाए middle से लो कैसे solution की बात करें तो example क्या हो गया, here ओके, अब next हम define करते हैं, elements और compound को तो elements की element को कैसे define कर सकते हैं element क्या है, एक pure substance है जिसमें एक ही तरह के particle है an element is defined as a pure substance that contains only one kind of particle, एक ही तरह के अगर particle है, किसी भी जैसे मैंने iron की rod दे दी और वो pure है तो उसमें iron के ही तो particle होंगे iron के ही तो atom होंगे तो हम क्या बोल देंगे, iron का element है सही है, अब particles जो है, वो atom भी हो सकते है molecule भी हो सकते है for example carbon, sulfur, iron, lead, gold mercury, hydrogen ये सब क्या element है अब element को further subdivide कर सकते हैं periodic table बनी होई है ना पूरी तो उस periodic table में क्या elements metal है, कुछ non-metals है और कुछ metalloids है metals की भाई अपनी property होती है lustrous होते है, यानि की shiny appearance होता है malleable होते है ductile होते है, यानि की इनकी पतली-पतली तारे भी बना सकते है और sheets भी बना सकते है इनका melting point high होता है ऐसे non-metal का reverse होता है electricity conduct करते है heat conduct करते है density बहुत ज़ादा होती है ठीक है, लगबग सभी metals solid होते है exception क्या है, mercury, HG जिसका symbol है example iron, cesium, rubium ये सब क्या है metals है, ऐसे non-metals क्या होते है, non-lustrous कोई चमक नहीं होती, brittle यानि की हतोड़े से मारेंगे तो तूट जाएंगे चुरा-चुरा हो जाएंगे, powder बन जाएगा poor conductor होते है heat और electricity के, example graphite तीनो form में तीनो states में exist करता है example क्या होगे, carbon, iodine, bromine, chlorine, सब क्या है non-metals है, अब metalites की बात करें, तो इनकी property किस्से, metal और non-metal दोनों से ही थोड़ी-थोड़ी match करती है example याद रखना, arsenic, bismut etc next compound की बात करें, तो compound भी क्या है